अभी हमने एक income statement का question देखा है तो अब लेट सी एक balance sheet का question मजीद देखें और उसमें देखें कौन कौन सी adjustment से नहीं है बी limited bought 55 percent shares अब तक मैंने 75 80 70 की बात कर रहा 55 याद रहके अगर more than 50 है तो holding substitute का relation बन जाता है तो इसलिए यह फिर consolidated accounts बनेंगे 31st December 29 तीन को form the following balance sheets prepare consolidated statement of financial position as on 31st December 2020 इसमें point note करें के कहीं पर हम word use करते हैं balance sheets कहीं पर हम use करते हैं word statement of financial position तो असल में balance sheet word भी same है और यह statement of financial position भी same है बस यह जो standard setters है ना वह जब भी कोई नहीं standard लाते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ change करते हैं तो basically है तो प्रिशानी नहीं है कि उपर हमने balance sheet लिख दिया और नीशे हम कह रहा है statement of financial position अब देखें इसमें क्या है investment की आपने S में subsidiary में 4850 की और property plant and equipment यह non current assets आपके और current assets और total again thirty one thousand five hundred seven thousand seven hundred share capital में thirty thousand five thousand profit on thirty first December nine hundred and two thousand two hundred and profit for 2020 note करें यहां पर भी दो दो दफा profit लिखा हुआ है एक वो है जो pre है एक वो जो current year का है तो total balance sheet आपकी बराबर हो जाती है इसमें कोई इसमें कोजयाब LNB calculations नहीं involved लेकिन notes में जाएं दर वर्किंग देखें मैंने इसकी साथ दिखा दिखा दिया कि आपने investment किये 4850 की मैं वर्किंग की बात कर रहा हूं और दूसरी साइट पर आपके जो ऊपर assets आ रहे हैं वो बनते हैं आपके 500 की capital और 2200 का profit यह pre acquisition profit याद रखें पोस्ट वादा इसमें चामिक नहीं तुटल बनता है 7200 आपका शियर 55% अब देखें 55% जो बनता है वो 3960 और investment आपने किये 850 की तो आपको goodwill हो गए या आपकी 890 और यह state of balance sheet में चले जाएगी property plant equipment के साथ इसमें एक point note करें कि क्या यह possibility है कि आपकी goodwill negative में चले जाए जाया इसके कि आपके net asset जो खरीदे हैं वो ज्यादा हो जाएं और जो payment आपने किये वो कम हो जाएं तो in that case यह बन जाएगी negative goodwill और negative goodwill के बारे मैंने discuss कि कर चुका आपके साथ कि इसके बारे में फिर हमें यह देखना पड़ता है कि हमने जो calculations की है या जो जो fair values ली है assets की वो सही ली है के नहीं वो repeat करनी पड़ेगी वो exercise और अगर आप समझते हैं कि यह आपने एक bargain purchase की है तो okay then take it to the balance sheet में ले जाएं इसको जो change in equity statement है उसमें आप OCI के नाम से इसको डाल दे और वहां रखें इसको यह possibility है total net assets आपके आ जाएंगे current accounts जो हैं उसमें simple है आपने आड़ी कुए और इस तरह से share capital आपकी company का और NIC की calculation बदर नीच्चे देख ले total net assets वो जो आपने ऊपर निकाले हुए हैं उसमें देखे फिर repeat कर रहा हूं कि इसमें आपने प्री और पोस्ट का concept नहीं लेना इसमें आपने share capital current year profit और last year profit जो भी बचे हुए सब ले लेने तो total बनता है आपका साथ हजार साथ सो अगरे साथजार दो सो तो 500 जो पिछला है वो भी आ जाएगा इसमें तो total आपका 7700 का profit और इसमें 45% क्योंकि 55% है आपका तो इसने आपको 45% लेना पड़ेगा तो निक आ जाएगी आपकी 3465 और total profits जो है आपके वो add-on होके यह बन जाएगा 35 to 40 यानि total आपका फिकर बन जाएगी तो profit की फिकर की भी calculation दी हुए यह प्रॉफिट की के आपका profit और प्लस उसके profit का 55% 275 1175 यह working फोटा सवाज था इसलिए त्रीम की working साथ मैं ने दिखा दी है तो आपके assets and liabilities का total balance हो जाता है